नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल में। दोस्तों जिस प्रकार आपको पता है कि हम डेली बेसिस पर आपको जॉब की Notification यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं। यदि आपको इन Notification से बिल्कुल भी हेल्प मिल रही है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। दोस्तों आज की जॉब Notification आ चुकी है NMDC की तरफ से। आपने जो पिछला वीडियो हमारा देखा था वो NMDC का था, जिसमें हमने गेट की बात की थी, लेकिन आज की जो वैकेंसी है वो विदाउट गेट होने वाली है और काफ़ी कम एक्सपीरियंस है, इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी इजी क्राइटेरिया इन्होंने यहाँ पर रखा हुआ है। तो क्या होने वाला है एजुकेशन क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया, क्या होने वाली है लास्ट डेट, किस तरीके से आपको अप्लाई करना है, कौन-कौन इसको अप्लाई कर सकता है, सभी कुछ आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा आप एंड तक देखिए ताकि आपको सभी चीज़ें यहाँ पर समझ में आए। इसी के साथ हम आज की वीडियो शुरू करते हैं। देखिए student, NMDC national mineral mineral development corporation limited की तरफ से नई वैकेंसी आ चुकी है। इसमें आपका इलेक्ट्रिकल, सिविल, मैकेनिकल और माइनिंग जैसी बड़ी-बड़ी ब्रांचेस यहाँ पर एप्लीकेबल रहने वाली है। तो लास्ट डेट जो होने वाली है आपकी, सबसे पहले हम लास्ट डेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर 27 मार्च आपकी लास्ट डेट होने वाली है और स्टार्टिंग इसकी 3 मार्च से हो चुकी है। ठीक है स्टूडेंट, अब यहाँ पर बात करते हैं यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसी की। तो यहाँ पर 63 टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी दी हुई है, जिसमें जूनियर ऑफिसर की पोस्ट निकाली गई है माइनिंग में, मैकेनिकल में, इलेक्ट्रिकल में और सिविल्स में। ठीक है ना। यहाँ पर आपका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो सिंपल है। यहाँ पर आपका टेस्ट लिया जाएगा, उसके बाद आपको यहाँ पर स्किल टेस्ट के लिए, जिसको हम बोल सकते हैं कि इंटरव्यू के लिए आपको यहाँ पर बुला लिया जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसी की। तो माइनिंग के लिए आपकी यहाँ पर 28 वैकेंसी है, मैकेनिकल के लिए यहाँ पर 17 है और यहाँ पर इलेक्ट्रिकल के लिए 13 और सिविल में आपकी यहाँ पर 5 पोस्ट है जो कि आपकी ट्रेनिंग बेस पर है। ठीक है, ट्रेनिंग के बाद आपको यहाँ पर परमानेंट कर दिया जाएगा। अभी हम उसकी बात आगे करते हैं। एज लिमिट की यदि हम बात करेंगे तो मिनिमम 18 साल रखी गई है और मैक्सिमम यहाँ पर 32 इयर्स रखी गई है। अब यहाँ पर बात करते हैं पे स्केल की। तो देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर यदि हम बात करेंगे junior officer mechanical, electrical, mining, civil trainees के लिए, तो यहाँ पर आपको डिग्री होल्डर के लिए 12 महीने की ट्रेनिंग मिलने वाली है। उसके बाद आपका यहाँ पर 37,000 पर मंथ आपको कर दिया जाएगा। आफ्टर ट्रेनिंग आपको यहाँ पर 37,000 से 1,30,000 के बीच में आपका सैलरी होने वाला है। लेकिन जो डिप्लोमा होल्डर है उनकी यहाँ पर 18 महीने की जॉब होने वाली है, पहले ट्रेनिंग होगी, देन आपका यहाँ पर परमानेंट कर दिया जाएगा। 37,000 से 1,30,000 के बीच में आपकी भी सैलरी यहाँ पर होने वाली है। तो सैलरी काफ़ी बढ़िया ही है, एक्सपीरियंस भी इन्होंने कम लिया हुआ है। अभी हम बात करते हैं इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो यदि आप माइनिंग से यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं, डिप्लोमा होल्डर है, तो डिप्लोमा वालों के लिए यहाँ पर 5 साल का एक्सपीरियंस है। लेकिन बी बीटेक यदि आपने किया हुआ है, डिग्री वाले हैं आप, तो आपको किसी भी एक्सपीरियंस की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। आप किसी भी ब्रांच से है तो आप इसको अप्लाई जरूर कीजिएगा। अब बात करते हैं मैकेनिकल के लिए, इलेक्ट्रिकल के लिए और सिविल के लिए। तीनों के लिए सेम क्राइटेरिया है। यदि आपने डिप्लोमा किया हुआ है आपको 5 साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर चाहिए, लेकिन B BTech diploma, B BTech वालों को लिए यहाँ पर कोई भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं रखी गई है। ठीक है स्टूडेंट, तो ये काफ़ी बढ़िया है। मेरे काफ़ी व्यूअर्स, मेरे जो काफ़ी सब्सक्राइबर्स हैं वो इसको यहाँ पर अप्लाई करने वाले हैं। और यदि आप अप्लाई करते हैं, आपका सिलेक्शन होता है, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ठीक है, अब बात कर लेते हैं यहाँ पर हम एप्लीकेशन फ़ीस की। देखिए स्टूडेंट, एप्लीकेशन फ़ीस काफ़ी कम है, 250 यहाँ पर रखी गई है सभी कैटेगरी के लिए। ठीक है स्टूडेंट, अब बात कर लेते हैं यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसीजर की। तो आपका यहाँ पर ऑनलाइन टेस्ट होगा जिसको हम सीबीटी के नाम से जानते हैं, 100 मार्क्स का होने वाला है। और क्वालिफिकेशन इन नेचर, मतलब जो स्किल टेस्ट होगा वो आपका इसके नेचर पर दे, देखा जाएगा। तो 100 मार्क्स आपका टोटल है। आपको इस तरीके से सारी चीज़ें यहाँ पर देख लेना है। तो I hope आपको आज का ये पूरा वीडियो अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ आप लाइक करें, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर हिट करें, क्योंकि हम डेली बेसिस पर आपको 1 से 2 जॉब की Notification प्रोवाइड करते हैं। अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching.